Hi everyone, इस वीडियो में हम xlookup function के बारे में discuss करेंगे, यहाँ पर name force and age की one है, हम चाहते हैं कि हम यहाँ name enter करें तो उसकी age display हो जाए, अब हमें यहाँ पर name बार बार type करना पड़ेगा, इसके लिए हम एक drop down list करेंगे, हम data में जाएंगे, data validation में जाएंगे, यहाँ से हम select करेंगे list को, then source के अंदर हम इस list का address देंगे, then apply करेंगे, हमारी drop down list करेंगे, see, अब xlookup function कैसे use करेंगे, equal xlookup, bracket start, lookup value में, name का address देंगे, lookup array, name list, comma, result array, हमें return में क्या चाहिए, हमें age चाहिए, तो हम age का address देंगे, then bracket close, press enter, c, roll की age कितनी है, 34, हम यहाँ से change करते हैं, अनिल, अनिल की age कितनी है, 55, हम यहाँ से change करते हैं, चराक, चराक की age कितनी है, 22, right, अब हमें, यहाँ पे name enter करना है, तो post और age डिस्पले हो जाए, right, हमें same drop down list चाहिए, हम यहाँ से drop down list को copy कर लेते हैं, copy करके, हम यहाँ पे paste कर देते हैं, right, अब हमें post और age चाहिए equal x lookup break it stand lookup value, lookup value क्या है name, इसको app for key से fix कर देंगे, comma, lookup array, lookup array क्या है nameless, इसको भी app for key से fix कर देंगे comma result array, result array में हम post list का address देंगे break it close, press enter, see अब इसको हम drag कर देंगे, चिराग की post क्या है, clerk और age क्या है 22, हम यहां से select करते हैं, अनिल अनिल की post क्या है, manager और age क्या है, 55 हम यहां select करते हैं सुमन, सुमन की post क्या है clerk और age क्या है, 22 अब यहां पे x lookup के अंदर एक और argument है that is, note found means अगर name इस list में नहीं है, तो क्या display करें हम यहां पे address तेंगे note found note found press enter अगर हम यहां से चिराख को del कर देते हैं तो यहां पे क्या आ जाएगा note rate clear तेंग्स वाचिए तेंगर तेंग्स वाचिए तेंग्स वीडिओ प्या schedक मित पेंग्स वाचिए वाचैंगे तेंग्स वाचब तेंग्स ब करूचों